नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
फिल्म इंडस्ट्री में शत्रुघ्न सिन्हा ने शुरुआत विलेन के रूप में की थी, लेकिन फिर वो बतौर हीरो के रूप में पहचाने जाने लगे। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान दिग्गज एक्टर शत्रुघ्न सिन्हा ने अपनी जिंदगी के पुराने संघर्षों के बारे में बात की। शत्रुघ्न सिन्हा 80 और 90 के दशक के बेहतरीन एक्टर्स में से एक थे। फिल्मों में उनके बोले गए डायलॉग तकिया कलाम बन चुके थे। अपनी जिंदगी के पुराने किस्सों को शेयर करते हुए उन्होंने कहा, एक समय पर कई एक्टर्स को मुझसे दिक्कत होने लगी थी। उन एक्टर्स को ऐसा लगने लगा था कि मेरा किरदार और डायलॉग दोनों हीरो से ज़्यादा अच्छे हैं, इसलिए वे मेरे साथ काम करने से इनकार कर दिया करते थे। यहाँ तक कि एक्टर्स को मुझसे इसलिए भी दिक्कत होने लगी क्योंकि उन्हें लगता था कि मुझे ज़्यादा फुटेज दी जाती है। उन्हें लगता था फिल्म में विलेन होकर भी मैं ज़्यादा पॉपुलर हूँ। मेरे बारे में अफवाहें उड़ाई गई थी कि मैं सेट पर लेट आता हूँ, इस वजह से मुझे काम मिलना ही बंद हो गया था। मेरे हाथ से विलेन के रोल्स निकल गए थे। फिर मुझे हीरो के रोल मिलने लगे, तब जाकर मेरे करियर की बतौर हीरो शुरुआत हुई। शत्रुघ्न सिन्हा ने अपने स्ट्रगल के दिनों को भी याद किया। उन्होंने कहा, मेरा संघर्ष धर्मेंद्र और अमिताभ बच्चन से काफी अलग रहा। जितना मैंने स्ट्रगल किया उतना शायद ही धर्मेंद्र साहब या अमिताभ बच्चन ने किया होगा। धर्मेंद्र तो अपनी रील के डब्बे उठाकर अपने साथ ले जाया करते थे। अमिताभ बच्चन के बारे में सुना है कि वे बेंच पर भी सो जाते थे। इस तरह का स्ट्रगल मैंने कभी नहीं किया। मैं दो तीन दिन भूखा जरूर रहा हूँ। मैंने अपने करियर को सामने से खोता हुआ देखा है। मैंने ठोकरें खाई है और फिर करियर को रीस्टार्ट भी किया है।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।